नमस्कार दर्शकों, हमारे कार्यक्रम डॉक्टर स्पीक पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस कार्यक्रम के माध्यम से हम हर बार आप सभी के लिए स्वास्थ्य संबंधी नई नई जानकारियों के साथ उपस्थित होते हैं और इस कड़ी में हमारा आज का चर्चा का विषय है ब्लैक फंगस से कैसे बचें। और इस विषय पर हमारे साथ स्टूडियो में जुड़ चुके हैं चर्चा के लिए additional professor ENT specialist doctor Ripu Daman Arora ji. Doctor साहब, आपका हमारे कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत।
नमस्कार। हाँ, thank you ma'am.
तो कार्यक्रम शुरू करने से पहले दर्शकों आपसे अनुरोध है कि आप हमारा टोल फ्री नंबर नोट कर लें। हमारा टोल फ्री नंबर है एक आठ शून्य शून्य दो तीन तीन नौ चार एक आठ। मैं एक बार फिर से दोहराती हूँ, हमारा टोल फ्री नंबर है एक आठ शून्य शून्य दो तीन तीन नौ चार एक आठ। आप सबसे अनुरोध है आप इस नंबर पर कॉल कर डॉक्टर साहब से अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। तो डॉक्टर साहब, हमारा कार्यक्रम शुरू करने से पहले, शुरू करने के साथ मेरा आपसे पहला प्रश्न ये है कि ब्लैक फंगस क्या होता है?
मैम, ब्लैक फंगस एक तरह का इन्वेजिव फंगस है और ये म्यूकर माइकोसिस को इसको हम जो टर्म कहते हैं वो और ब्लैक फंगस एक ही बात है।
जी।
ये एक फैमिली होती है फंगस की म्यूकोरल्स, उनकी वजह से होता है।
हम्म।
उसमें डिफरेंट स्पीसीज होती हैं लाइक राइजोपस वगैरह, उनकी वजह से बीमारी होती है। ब्लैक फंगस को ब्लैक फंगस क्यों कहते हैं? बेसिकली ब्लैक फंगस के जो स्पोर्स होते हैं जब उनको माइक्रोस्कोप के अंडर हम एग्जामिन करते हैं, इससे पता लगाया जाता है वो ब्लैक कलर के दिखाई देते हैं।
हम्म।
दूसरी थ्योरी ये भी है कि जब हम कोई टिश्यू को देखेंगे, ब्लैक फंगस के देखेंगे, चाहे वो नाक के अंदर हो, मुंह के अंदर या त्वचा के ऊपर, तो ब्लैक कलर का दिखाई देता है, क्योंकि उसकी जब भी कोई चीज़ सड़ने लगती है वो ब्लैक कलर का वो देती है, तो it looks like a black fungus. तो इसलिए इसे हमें यहाँ पर अब एक कॉमन टर्म आ गया है ब्लैक फंगस, जो कि असलियत में म्यूकर माइकोसिस ही है और म्यूकर म्यूकोरल्स जो फंगस का एक स्पीसीज है उनसे होता है।
तो डॉक्टर साहब, ब्लैक फंगस होने के क्या कारण हो सकते हैं?
मैडम देखिए, ब्लैक फंगस का सबसे महत्वपूर्ण कारण ये है कि ब्लैक fungus immuno compromised patients, जिनका इम्यूनिटी थोड़ा कम है, ये शरीर की जो प्रतिरोधक क्षमता है बीमारी के प्रति वो कम होती है, उन लोगों में पाया जाता है।
हम्म। हम्म।
जैसे कि अभी शुगर पेशेंट्स, पेशेंट जिनको कैंसर से जो सर्वाइवर्स हैं, या जिनको ब्लड कैंसर्स हैं, या जिनमें ऑर्गन ट्रांसप्लांट हुआ है, या फिर एच I V patients, उन लोगों में ये बीमारी ज़्यादा पाई जाती है।
हम्म।
और स्पेशली अभी कोविड के दौरान इसका रिसर्च हुआ है कि बीमारी बहुत तेज़ी से बढ़ के दोबारा आई है। तो जो मेन कारण रहेगा, शुगर इस वक्त सबसे बड़ा महत्वपूर्ण कारण बन के उभरा है, खासकर इस लास्ट कुछ समय के दौरान।
जी। अ, सर, ऐसा सुनने में कोविड काल में ही ब्लैक फंगस बहुत ज़्यादा सुनने में आया है, ऐसा क्यों?
देखिए मैम, ब्लैक फंगस या जिसको हम म्यूकर माइकोसिस कहते हैं, ये आज से नहीं, ये पहले से ही था। हर साल हम भारत में आठ से दस केस रिपोर्ट करते थे।
जी।
हो सकता है बहुत सारे केसेस रिपोर्ट ना होते हों, तो ये केस आंकड़ा बीस, चालीस, पचास तक जा सकता था। लेकिन कोविड के दौरान ये आंकड़ा आज जैसे हम सिर्फ एम्स रायपुर की बात करें तो हमने जस्ट दो महीने के दौरान ढाई सौ मरीजों का उपचार किया।
जी।
तो कहने का अर्थ है बीमारी बहुत थाउजेंड टाइम्स बढ़ गई। तो इसका कारण कुछ जो हमें समझ में आए कोविड में, एक तो सबसे महत्वपूर्ण कारण है Covid itself can cause diabetes, और कोविड में दूसरा हमारा स्टेरॉइड का उपयोग बहुत बढ़ गया।
हम्म, हम्म,
अधिक स्टेरॉइड करने से शुगर पेशेंट में या जो शुगर पेशेंट नहीं थे उस दौरान जिनको शुगर डायग्नोज हो गया तो उनकी इम्यून कॉम्पिटेंस लो हो गई।
हम्म। जी।
तो अधिक मात्रा में स्टेरॉइड का उपयोग कोविड के दौरान या कोविड पर से या कोविड के मरीज जो आईसीयू में रहे उनमें ये बीमारी ज़्यादा पाई गई।
हम्म,
कुछ इसमें इंडस्ट्रियल ऑक्सीजन जिसको बीच में कहा गया कि जो ऑक्सीजन दी जाती है इनके कोविड पेशेंट्स को, उसमें भी म्यूकर उसकी वजह से भी हुआ, क्योंकि म्यूकर माइकोसिस के जो स्पोर्स हैं वो हर जगह प्रेजेंट है, मेरे अंदर में, आपकी मेरी त्वचा पे, सांस में, नली में, हर जगह। लेकिन जैसे ही आपकी इम्यूनिटी डाउन हुई वो ऊपर हो गया। तो कोविड के दौरान सबकी इम्यूनिटी लंबे कोविड बीमारी की वजह से प्लस स्टेरॉइड के उपयोग की वजह से स्पेशली शुगर पेशेंट में बहुत ज़्यादा इसका उपयोग हुआ। तो इस वजह से कोविड की बीमारी अचानक से बढ़ गई है, अराउंड हज़ार टाइम बढ़ गई, जितना पहले होता उससे बहुत ज़्यादा बढ़ गई।
हम्म, हम्म,
तो ये इसलिए बहुत ज़्यादा हम न्यूज़पेपर से हर जगह इस चीज़ को देख रहे हैं।
जी। दर्शकों, आपसे माफ़ी चाहूँगी, हमारा टोल फ्री नंबर आप एक बार फिर से नोट कर लें। हमारा टोल फ्री नंबर है zero seven seven one two two eight three eight five six. मैं एक बार फिर से दोहराती हूँ, zero seven seven one two two eight three eight five six. धन्यवाद। डॉक्टर साहब, मेरा आपसे दूसरा प्रश्न ये है कि ब्लैक फंगस के लक्षण क्या हैं? हम कैसे पता लगा सकते हैं कि हमें ब्लैक फंगस हुआ है?
मैडम देखिए, ब्लैक फंगस शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है। अगर ब्लैक फंगस त्वचा में होगा तो उसके सिम्टम त्वचा पे आएंगे, किसी के पेट में होगा तो पेट में, किसी की छाती में होगा तो छाती के सिम्टम्स आएंगे।
जी। जी। जी।
अब हम यहाँ पे एक टर्म जो इस दौरान देखी गई, कोविड एसोसिएटेड म्यूकरमाइकोसिस कैम, जो कि ब्लैक फंगस है।
हम्म। हम्म।
उसमें जो ब्लैक फंगस होता है वो राइनो ऑर्बिटल या सेरिब्रल होता है, जिसका अर्थ है राइनो का अर्थ नाक, ऑर्बिटल का अर्थ आंख और सेरिब्रल का अर्थ दिमाग या ब्रेन से है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये फंगस जो सबसे ज़्यादा बढ़ा वो इन तीन हिस्सों में बढ़ा। तो सिम्टम जो शुरू होते हैं या शुरुआती सिम्टम्स होते हैं जिसमें हम अर्ली पकड़ सकते हैं, जैसे एक सिम्टम साइनोसाइटिस के सिम्टम, नाक नेजल ब्लॉकेज, नाक से डिस्चार्ज आना, वो ब्लड स्टेन भी हो सकता है, ब्लैक भी हो सकता है, सडनली दांतों का लूज हो जाना, तालू में एक छेद या ब्लैक स्कार नजर आना, चेहरे का एक एक तरफ से सूनापन, चेहरे में सूजन, सडनली आँख का रोशनी कम हो जाना, आँख में सूजन आ जाना, या फिर ब्रेन में मेनिनजाइटिस है, बुखार है जो लंबे समय तक रुके रहना और रिस्पॉन्ड नहीं करना किसी भी दवाई को।
हम्म। जी। हम्म।
और ये सिम्टम, ये वैसी बीमारी है, इन्वेजिव फंगस है, अचानक से बढ़ती है, घंटों से दिनों तक ये एकदम से नुकसान कर देती है। और जो अगर हम सबसे ज़्यादा देखेंगे थोड़े से अर्ली सिम्टम्स में साइनोसाइटिस के या तालू के या दांतों के सिम्टम, थोड़ा लेट स्टेज में आंखों के सिम्टम।
हम्म।
बीमारी की शुरुआत जो हमारे राइनो ऑर्बिटल सेरेब्रल म्यूकोरमाइकोसिस जो इसमें कोविड में बढ़ा है, जो कि इन तीन हिस्सों से रिलेटेड है, उसमें सबसे ज़्यादा शुरुआत नाक से होती है, फिर ये आँख की तरफ जाता है और धीरे फिर ये ब्रेन की तरफ जाता है। और जैसे जैसे मूवमेंट होता है इसका मतलब बीमारी खतरनाक उसकी तरफ बढ़ रही है। लेकिन अगर हम छाती के म्यूकरमाइकोसिस की बात करें, जो कोविड में वो भी देखा गया, उसमें खांसी आना, बलगम, बलगम में ब्लैक स्पूटम, सांस की तकलीफ, तकलीफ, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, वैसे सिम्टम आएंगे। किसी को अगर पेट का म्यूकरमाइकोसिस है, एसाइटिस जैसे पेट का बढ़ना, उसका पेट खराब हो जाना, जो शायद बाकी बीमारियों में भी हो सकता है, इसीलिए suspicion, high index of suspicion बहुत महत्वपूर्ण है। या किसी को स्किन का हो गया है तो पूरा स्किन सड़ जाएगा, ब्लैक कलर का हमें अश्कार नजर आएगा पूरी स्किन पे।
हम्म।
तो फंगस के शरीर किस हिस्से में होता है उसके हिसाब से सिम्टम्स आते हैं इसके।
सर, तो हमारे एम्स में ब्लैक फंगस के लिए बीमारी के लिए क्या-क्या सुविधाएं हैं?
देखिए मैम, ब्लैक फंगस एक मुश्किल बीमारी है। कोविड में अगर 100 लोगों को कोविड होता है, सिर्फ 2 लोगों की डेथ होती है।
हम्म।
ब्लैक फंगस में रेट 40 टू 80% है। अगर 100 लोगों को ब्लैक फंगस होता है, इसका अर्थ है कि 40 से 80 लोगों की डेथ हो सकती है, वो कहाँ के हिस्से का है। तो ऐसे के लिए आपको सुविधाएं भी ज़्यादा चाहिए, क्योंकि सिम्टम्स कॉमन है। जो हमने कहा नोज़ के, आई के सिम्टम है, किसी और बीमारी में भी आ सकते हैं। तो ये पता लगाना, high index of suspicion specially इस दौरान। तो सबसे पहले अगर कोई मरीज एम्स में पहुंचता है तो उसको नाक कान गला विभाग या दंत रोग विभाग पास जाता है।
हम्म, हम्म, जी।
तो एक नेज़ल एंडोस्कोपी जिसे हम कहेंगे, जिसमें एक दूरबीन लगी होती है, उससे पहचानना कि ये बीमारी इसमें शक होता है।
हम्म।
उसी वक्त हम उसका एक टुकड़ा ले लेते हैं जिसको माइकोलॉजी लैब में भेजा जाता है, जिसको केयर स्मीयर कहते हैं।
हम्म, हम्म, जी।
वो इमीडिएटली आपको 20 मिनट में बता देगा इसमें फंगस के स्पोर्स दिखाई दे रहे हैं, जिसमें सेप्टेट हाइफे दिखाई देते हैं, सेप्टेट हाइफे।
हम्म, ओके।
ये यहाँ पे आपकी सस्पिशन बहुत हो जाती है। उसी दौरान वे एक सीटी स्कैन करवाते हैं। सीटी स्कैन हमें हमारे बोनी सिस्टम, जो शहर की बोन्स हैं, वो कितना इन्वॉल्वमेंट है, क्योंकि फंगस ब्लड वेसल्स को और बोन्स को इन्वॉल्व करेगा साथ साथ, तो वो देखना।
हम्म,
उसके बाद एक एमआरआई बहुत आवश्यक है, क्योंकि आँख का और जो ब्रेन का इन्वॉल्वमेंट है वो आपको एमआरआई पे ही अच्छे से समझ में आएगा कि आपका ट्रीटमेंट कितना आगे जा सकता है। चौथी सुविधा एक हिस्टोपैथोलॉजिकल एग्जामिनेशन, जो फाइनल टेस्ट है, उसकी जो टुकड़ा लेते हैं उसमें फंगस आना।
हम्म, ओके।
तो इस प्रकार की सुविधाएं किसी भी सेंटर में होना आवश्यक है। प्लस मल्टीपल टीम रिक्वायर्ड रहती है। ये किसी एक डॉक्टर का काम नहीं है। आपको एक नाक कान गला विशेषज्ञ चाहिए, दंत रोग विशेषज्ञ चाहिए, आपको माइकोलॉजिस्ट तो माइक्रोबायोलॉजिस्ट है वो चाहिए, एक हिस्टोपैथोलॉजिस्ट, आपको मेडिसिन के डॉक्टर चाहिए, किडनी के डॉक्टर चाहिए, साथ में ब्रेन के डॉक्टर होने चाहिए। तो एम्स में ये सब सुविधाएं अवेलेबल थी। प्लस लगातार ऑपरेशन थिएटर्स, तो आपको diagnostic as well as doctor में मैन पावर से वो बहुत इंपॉर्टेंट रही है इस म्यूकरमाइकोसिस के लिए।
ओके। डॉक्टर साहब, आप, आपसे अनुरोध चाहूँगी, हमारे साथ एक कॉलर जुड़ चुके हैं, हम पहले उनका सवाल ले लेते हैं। हेलो।
हेलो।
जी, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से?
जी, भगत राम पटेल बोल रहा हूँ, गुटकू बिलासपुर छत्तीसगढ़ से।
जी भगत राम पटेल जी, अपना प्रश्न रखिए।
सबसे पहले तो आपको और डॉक्टर साहब को नमस्कार पहुँचे।
नमस्कार।
हाँ, मेरा दो सवाल है।
आ, मेरा पहला सवाल ये है कि ये ब्लैक फंगस जो है सिर्फ कोरोना व्यक्ति को ज़्यादा ग्रसित होता है या फिर जो कोरोना जिनको नहीं हुआ उनको भी हो सकता है? और दूसरा मेरा सवाल ये है कि क्या ये नाक, कान, गला, माथे पर ही ये जो है किसी तरह से उभरता है, किस तरह से उभरता है और ये बच्चों के लिए कितना खतरनाक है, किस तरह से प्रभावित करता है बच्चों को, ये जानना चाहता हूँ।
हाँ जी जी भगत राम जी, आपका जो पहला सवाल था कि फंगस सिर्फ कोविड को होता है, ऐसा नहीं है, ये फंगस किसी को भी हो सकता है। कोविड तो अभी आया है, ये ब्लैक फंगस शुरू से नोन है। जैसा मैंने शुरुआत में कहा, हम साल में पाँच से छः आठ मरीज़ देखते थे, अब हम पचास से सौ दो सौ मरीज़ देख रहे हैं। सिर्फ कोविड में ये फंगस बढ़ गया है, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि सिर्फ कोविड मरीज को होगा, ये नॉन कोविड पेशेंट को भी होता है और इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज पेशेंट जिनकी इम्यूनिटी लो है उनमें अधिक होगा। और आपका दूसरा सवाल, इसके मेन लक्षण जो नाक या कान आँख की तरफ होते हैं, आँख की सूजन, चेहरे का अचानक सूनापन आना, लूज टीथ या आपका जो तालू होता है उसमें एक ब्लैक एस्कार बनना या अल्सर हो जाना या मेनिंजाइटिस, ये इसके सिम्टम्स हो सकते हैं, मतलब जो कॉमनली अभी देखे जा रहे हैं, बाकी सिम्टम बहुत प्रकार के हो सकते हैं। और जहाँ तक बच्चों का सवाल है, देखिए जैसे मैंने कहा कि इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज स्टेट सबसे इंपॉर्टेंट यही है, आपकी प्रतिरोधक क्षमता बच्चों की बहुत अच्छी होती है, कोविड भी बच्चों में कम हो रहा है, तो चांसेस हैं कि बच्चों में ये कम ही देख रहे हैं। जैसे अगर हमने सौ मरीज़ देखे तो शायद एक या दो बच्चे देखे। बच्चे भी वो जो इनका जो कैंसर के मरीज़ हैं बच्चे, या जिनमें कोई ऐसी बीमारियां हैं जिनकी वजह से उनकी प्रतिरोधक क्षमता कम है, तो ऐसे बच्चों में ये देखा गया है। वैसे ओवरऑल अगर हम देखेंगे तो बच्चों में ये इंसिडेंट बहुत कम है इसका प्रेवलेंस।
भगत राम जी, आशा करती हूँ आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल चुका होगा। धन्यवाद। सर, मेरा आपसे दूसरा प्रश्न ये है कि ब्लैक फंगस के उपचार क्या हैं?
मैडम देखिए, ब्लैक फंगस के उपचार के तीन हिस्से हैं।
जी।
सबसे महत्वपूर्ण जो सब पेशेंट आता है, जो भी सस्पेक्टेड पेशेंट भी है, हमें उसे ट्रीटमेंट प्लान में ले जाना है। तो सबसे पहला सर्जिकल ट्रीटमेंट। सर्जरी का रूप क्या है, चाहे आप उसे एंडोस्कोपिक करें या ओपन करें चेहरे पे या आँख में चाहे ब्रेन में, आपको जो भी टिश्यू सड़ गया है और जहाँ तक सड़ गया है उसको निकालना है।
हम्म।
अगर ये कम है तो नाक के एंडोस्कोप के थ्रू किया जा सकता है, अगर ये सड़न ज़्यादा है तो हमें ओपन करके करना पड़ सकता है, आँख को रिमूव भी करना पड़ सकता है और ब्रेन का हिस्सा भी जो इसमें चला गया उसको निकालना है और एक कोशिश करनी है सब बहत्तर घंटे के अंदर कर देना। लेकिन जो म्यूकरमाइकोसिस के पेशेंट हैं इनको बहुत सारी और बीमारी भी होती हैं, तो उन पेशेंट को इस दौरान फिट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मरीज जैसे ही आपका डायग्नोसिस हो, मैंने कहा के ओ एस स्मीयर पे आधे घंटे में बना, आप उनको एक दवाइयाँ स्टार्ट कर दीजिए। दवाइयाँ तीन रूप में मिलती हैं। सबसे महत्वपूर्ण दवा है मेडिकल ट्रीटमेंट एम्फोटेरेसिन बी।
हम्म।
ये एक बहुत ही कारगर फर्स्ट लाइन ड्रग है, लेकिन बहुत ही टॉक्सिक ड्रग है। इसके अपने बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं, बहुत कॉस्टली दवा भी है। तो इसका साथ साथ शुरू होना बहुत आवश्यक है, पहले दिन ही सर्जिकल के लिए प्लान करना। और तीसरा, जिस वजह से ये बीमारी हुई है, चाहे वो शुगर है, चाहे वो किडनी रोग थे, चाहे वो कोविड के से जुड़े हुए रोग थे, उनका कंट्रोल।
तो इन तीनों का एक surgical with a medical management जो हम कहेंगे वो इसके उपचार के रूप में है।
हम्म
और सर्जिकल ट्रीटमेंट अर्लीस्ट पॉसिबल होना चाहिए, लेकिन पेशेंट को मेडिकली फिट करना है उसके लिए।
जी।
और दवा जो चलती है वो चार से छः हफ्ते का ट्रीटमेंट है, ये नहीं कि एक दिन दवा ली और इलाज ख़त्म हो गया।
हम्म
अनफॉर्चुनेटली रोज़ आपको दी जाएगी, चार से छः हफ्ते तक वो दवा चलेगी उसकी डोसेस।
डॉक्टर साहब माफ़ी चाहूँगी, हमारे साथ एक और कॉलर जुड़ चुके हैं, पहले हम उनका सवाल ले लें। हेलो
हेलो।
जी, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से?
हाँ, मैं धमतरी जिले से निर्मल कुमार साहू बोल रहा हूँ।
धमतरी से निर्मल कुमार साहू जी। जी सर, अपना प्रश्न रखें।
हाँ, आपको डॉक्टर साहब को नमस्कार।
नमस्कार।
नमस्कार सर।
हाँ, मेरा प्रश्न ये था कि ब्लैक फंगस जो है, हेलो,
जी सर।
ये ब्लैक फंगस जो है ये हमें ना हो इसके लिए हम किस तरह की सावधानी बरतें? और मेरा दूसरा सवाल ये है कि क्या ये डायबिटीज के मरीजों को भी होता है?
आ, पहले आपका दूसरा उत्तर सवाल पहले ले लेते हैं। ये अधिक डायबिटीज़ के मरीज में ही देखा गया है। जैसे एम्स में हमने 250 मरीजों के से ज़्यादा का इलाज किया, उनमें से करीब 200 मरीजों को डायबिटीज़ था या कोविड के दौरान डायग्नोज हुआ या पता चला। तो ये मैक्सिमम जो देखा जा रहा है वो डायबिटिक पेशेंट्स में ही देखा जा रहा है। और जहाँ तक फंगस से बचने का सवाल है सर, देखिए फंगस हर जगह है, आप उससे बच नहीं सकते, आप उसको अवॉइड कर सकते हैं। आपकी इम्यूनिटी जब तक अच्छी रहेगी फंगस आपको बीमारी नहीं करेगा, फंगस सिर्फ एनवायरनमेंट में रहेगा। तो इसका अगर आपको शुगर है तो शुगर को कंट्रोल रखिए, पुअर शुगर कंट्रोल सबसे बड़ा प्रॉब्लम है इसके लिए। दूसरा, अगर किसी को कोविड हो जाता है, 80% कोविड पेशेंट्स को स्टेरॉइड की आवश्यकता नहीं होती। स्टेरॉइड की आवश्यकता जब भी होती है, जैसे पाँच से छः दिन तक फीवर नहीं ब्रेक कर रहा, सांस में तकलीफ हो रही है, तो स्टेरॉइड का उपयोग सिर्फ डॉक्टरी सलाह के बाद ही करें और उतने समय के लिए ही करें जितने समय में स्टेरॉइड दिया जाता है। बिना बिना डॉक्टरी सलाह के स्टेरॉइड लेना सबसे बड़ा मुख्य कारण बन के उभरा इस कोविड में म्यूकरमाइकोसिस के लिए। दूसरा, तीसरा, अगर आप कैंसर पेशेंट्स हैं या आपको ऑर्गन ट्रांसप्लांट हुआ है और अगर या आपको कोई एच I V patients हैं, उन लोगों को धूल धंकड़ इन चीज़ों को अवॉइड करना है, मतलब इन चीज़ों में नहीं जाना है क्योंकि फंगस हर जगह उनको इन्फेक्ट जल्दी जल्दी कर लेगा।
निर्मल जी, आशा करूँगी आपका आप, आपको अपने प्रश्न का उत्तर मिल चुका है। धन्यवाद। अ, सर मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ, जैसे कोविड कोविड एक दूसरे से मिलने से हो रहा है, फैलता है, क्या ब्लैक फंगस भी एक दूसरे के मिलने पर या आमने सामने जो है उनसे फैल रहा है?
नहीं मैम, ये कोविड और म्यूकरमाइकोसिस में बहुत बड़ा फ़र्क है।
जी।
कोविड एक दूसरे से आप संक्रमित हो सकते हैं, ब्लैक फंगस हर जगह है।
हम्म हम्म,
अगर मान लीजिए एक मरीज को ब्लैक फंगस है, दूसरे को उससे नहीं होता है।
वो एक ऐसा रोग है जिसकी फंगस के स्पोर्स हर जगह हैं। जैसे ही आपकी इम्यूनिटी डाउन हुई वो आपके अंदर आ जाएगा, लेकिन एक आदमी से दूसरे को नहीं फैलेगा।
हम्म।
क्योंकि हम तो ब्लैक फंगस के हमने कहा कि 200 प्लस ऑपरेशन किए, तो हम तो जब ऑपरेशन कर रहे थे हमने सारा उसका चेहरा, आँख सब कुछ खोल के रखा हुआ था और हमने ड्रिल का उपयोग किया, स्पोर्स उड़ रहे थे, तो हमारे ऊपर भले ही हमने मास्क और बहुत सारी सुविधाएं का यूज़ किया था, फिर भी वो आपके ऊपर आते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
तो इसका अर्थ नहीं है कि वो हमें ब्लैक फंगस हो जाएगा। तो ब्लैक फंगस एक से दूसरे एक आदमी को नहीं फैलता है। ब्लैक फंगस का मेन कारण आपकी प्रतिरोधक प्रतिरोधक क्षमता से ही है।
सर, मेरा आपसे दूसरा प्रश्न ये है कि छत्तीसगढ़ में जब कोविड आया तो उस उस समय ब्लैक फंगस का जो नाम है वो भी बहुत ज़्यादा लोगों में डर बैठ गया कि हमें कोविड से ही ब्लैक फंगस भी हो जाएगा और डेथ केसेस भी न्यूज़ में ऐसा दिखाया जा रहा था कि ब्लैक फंगस से भी लोगों की मौत हो रही है। तो इसमें आप क्या कहेंगे?
देखिए मैम, कोविड की वैसा हमारी शुरुआत से बात हुई, ब्लैक फंगस बहुत रेयर बीमारी है, रेयर एंड लीथल।
जी।
लीथल का अर्थ है कि बहुत ज़्यादा लोगों की डेथ होती है इससे।
हम्म।
लेकिन अभी कोविड के दौरान ये स्टेरॉयड के उपयोग की वजह से, आईसीयू में बहुत ज़्यादा लोगों की वजह से जाने की वजह से और बीमारियों की वजह से बहुत उभर के आया।
हम्म। हम्म।
इतने मरीज किसी ने सोचा नहीं था।
हम्म।
जितने मरीज अभी इंडिया में दो तीन महीने देखे गए, इतने पुराने कभी पूरी हिस्ट्री में भी रिकॉर्ड नहीं हुए हैं। तो इसलिए ये सडनली जो इसका सर्ज हुआ, नंबर्स जो बढ़ गए, इस कारण इससे हुआ।
हम्म।
जहां आपका सवाल था क्या कोविड पर से की वजह से फंगस हो रहा है, ऐसा नहीं है।
जी।
कोविड में स्टेरॉयड का उपयोग, बाकी बीमारियां, आईसीयू में अधिक स्टे, ये सब चीज़ें इसको बढ़ावा दे रही हैं। और कोविड पर से करता है कि नहीं, क्या वो उसको कर देता है, वो अभी समय ही बताएगा उसके लिए क्या है। और ये एक आपका जिसमें आपने पूछा कि डेथ रेट बहुत ज़्यादा है।
जी जी जी।
मैम, कोविड म्यूकर माइकोसिस उन्हीं को हो रहा है जिनमें ऑलरेडी बहुत सारी बीमारियां हैं, हार्ट पेशेंट्स हैं, शुगर पेशेंट्स हैं, तो इस वजह से डेथ रेट ज़्यादा है।
अच्छा। जी।
सपोज़ सिर्फ नाक से रिलेटेड फंगस है तो डेथ रेट कम होगा, आई में चला गया तो बढ़ जाएगा, किसी को चेस्ट में हो गया तो बहुत ज़्यादा अस्सी से पचासी प्रतिशत लोग, किसी के ब्रेन में जाएगा तो किताबें नब्बे सौ प्रतिशत कहती हैं, पर हमारे एम्स में हमने अब तक चालीस लोगों के ब्रेन के ऑपरेशन भी किए हैं और डेथ रेट बहुत ही कम है।
हम्म हम्म हम्म।
तो हो सकता है सक्सेस स्टोरी आने वाले दिनों में एक बहुत वो रहे कि ऑपरेशन भी हुआ और लोगों का बचाव भी हुआ, तो ये धारणा चेंज भी होगी कि उतना लीथल नहीं है फंगस।
डॉक्टर साहब हमारे साथ फिर से एक कॉलर जुड़ चुके हैं, हम उनसे हम उनका प्रश्न ले लेते हैं। वैसे सर मेरा दूसरा प्रश्न आपसे ये है कि क्या ब्लैक फंगस का इलाज महंगा है?
देखिए मैम, ब्लैक फंगस के इलाज जैसे मैंने शुरुआत में बताया, surgical treatment.
हम्म।
Surgical treatment challenging है कि आपको बहुत सारे डॉक्टर्स अलग अलग ब्रांचेस से चाहिए। सपोज ब्रेन के डॉक्टर, न्यूरो सर्जन चाहिए, आई सर्जन चाहिए, ई एन टी सर्जन्स, डेंटिस्ट और बैकअप।
हम्म।
तो इसलिए थोड़ा सा बड़ी सर्जरीज होती हैं, समय भी लगता है, तो वो महंगा अनेक है। जहाँ तक दवा का सवाल है, तीन प्रकार की दवाएं अवेलेबल हैं, जैसे एम्फोटेरेसिन बी, क्योंकि लाइपोसोमल एम्फोटेरेसिन बी है, उसका बहुत कॉस्टली दवा है, चार से पाँच हज़ार रुपये का एक इंजेक्शन है और दिन में चार से पाँच इंजेक्शन लगने हैं और ये एक महीने तक लगने हैं, तो इलाज अपने आप ही सात से आठ लाख का हो जाता है।
जी। जी। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन इस कोविड के दौरान गवर्नमेंट ने सारे दवाओं को टेक ओवर कर लिया और इट वाज अवेलेबल फ्री थी हमें, जैसे एम्स में सब सुविधाएं फ्री में अवेलेबल थी, तो मरीजों का इलाज अच्छा हो पाया। लेकिन अगर आप प्राइवेट सेटअप की बात करेंगे तो ये बहुत महंगा इलाज हो जाता है मेन दवा के बारे में।
जी, जी, जी।
दूसरी और तीसरी दवा जो पोसाकोनाजोल, आइसोवोकोनाजोल, जो और दो दवाएं हैं जो इफेक्टिव हैं। पोसाकोनाजोल जो दवा है जो कि दो से तीन महीने या दो से छः महीने इसके बाद चल रही है, उसकी एक टैबलेट की कॉस्ट तीन से चार सौ रुपये है और दिन में तीन टैबलेट लगती है। तो इसलिए कॉस्ट बहुत बड़ा फैक्टर है एक इसके इलाज में। तो गरीब मरीजों के लिए सरकारी संस्थानों में इलाज बहुत जो अच्छा भी हुआ इस गवर्नमेंट के दौरान, तो बहुत अच्छी बात रही है।
जी सर, हमारे साथ एक कॉलर जुड़ चुके हैं, हम उनका सवाल ले लें। हेलो, हेलो, हेलो,
हेलो नमस्ते मैम।
हेलो, नमस्ते सर।
हेलो नमस्ते मैम।
आप नमस्ते सर, आप कौन बोल रहे हैं, कहाँ से?
हेलो नमस्ते मैम। मैं उमेश कुमार निषाद, ग्राम तेंदूकोना जिला धमतरी से बोल रहा हूँ।
सर आप अपनी आवाज़ थोड़ी ज़ोर से रखें।
मैं उमेश कुमार निषाद।
जी उमेंद्र जी, आप अपना प्रश्न रखिए।
डॉक्टर साहब नमस्कार।
नमस्कार सर।
ब्लैक फंगस जो मरीज कौन से उम्र के मरीज को हुआ था सर आपके वो है हॉस्पिटल में सर?
उमेंद्र जी, आपकी आवाज़ कम आ रही है, आप थोड़ा ज़ोर से बोलेंगे?
ब्लैक फंगस के ब्लैक फंगस मरीज है और बीमारी कौन से उम्र उम्र के लोगों को ज़्यादा हुआ था यंग में, मतलब आया था, कौन सी उम्र के ज़्यादा लोग आए थे?
कौन से उम्र के ज़्यादा लोग आए थे? जी ब्लैक फंगस ज़्यादातर जो, जो लोगों की उम्र थी वो चालीस पचास वर्ष से ज़्यादा ही थी, लेकिन काफ़ी सारे यंग पेशेंट भी आए। तो उम्र की बजाय जिस उम्र में बाकी बीमारियां ज़्यादा थी उन लोगों को ज़्यादा हुआ है, और उम्र बढ़ने के साथ साथ बीमारियां, शुगर, बीपी, हार्ट की बीमारियां ज़्यादा होती हैं, तो इसलिए ज़्यादातर मरीज़ जो देखे गए वो अधिक उम्र वाले थे, पचास से अधिक उम्र के वाले लोगों में। पर यंग पेशेंट तीस पैंतीस वाले भी काफ़ी देखने को मिले, बच्चों में बीमारी कम देखी गई।
उमेंद्र जी, आशा करती हूँ आपका आपके प्रश्न का उत्तर मिल चुका होगा। अ, सर, मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि इस दौरान, ब्लैक फंगस के दौरान किस-किस तरह के ऑपरेशंस किए गए एम्स में?
देखिए बहुत डिफरेंट टाइप के ऑपरेशंस हुए। जैसे मैंने कहा कि इतने operations 210 operation just matter of 20 days.
हम्म, हम्म,
तो पहले ऑपरेशन जो होते हैं नाक के रास्ते होते हैं, नाक की एंडोस्कोपी, इसमें कोई चीरा नहीं लगाया जाता।
हम्म। जी।
तो जिनमें कम बीमारी होती है, बीमारी बहुत अधिक नहीं फैली, वो नाक के एंडोस्कोप के थ्रू निकल जाती है। लेकिन जिनमें बीमारी थोड़ी ज़्यादा फैल जाती है, जहाँ से एंडोस्कोपी अकेला इलाज नहीं पॉसिबल है, वहाँ पे चेहरे पे इंसीजन दिया गया जिसमें नाक को पूरा उठा दिया जाता है और नाक के चेहरे के ऊपर एक साइड खोल के उस तरह के ऑपरेशन।
हम्म।
तीसरा, आँख निकालना।
हम्म।
काफ़ी पेशेंट्स की आँख जिनका विज़न जा चुका था, कंप्लीट विज़न लॉस था, उनका आँख भी रिमूव करनी पड़ी। चौथे, जिनको ब्रेन की इन्वॉल्वमेंट थी, उनका साथ में ब्रेन से साथ में ब्रेन सर्जरी भी करनी पड़ी। लाइक ब्रेन को उठा गया, अंदर के जो ब्रेन का हिस्सा इन्वॉल्व हो गया था या ब्रेन के ऊपर की हड्डी इन्वॉल्व हो गई थी, वो निकाली गई। तो ये काफ़ी ऑपरेशंस, लंबे ऑपरेशन चलते हैं, कई बार 10 से 12 घंटे के ऑपरेशन में भी, जहाँ न्यूरो का इन्वॉल्वमेंट रहता है, ब्रेन का इन्वॉल्वमेंट रहता है, वो आ, किए गए।
हम्म, हम्म,
तो इस तरह के भांति प्रकार प्रकार। फिर पैलेट के ऑपरेशन, जो तालू निकाल दिया गया काफ़ी, और तालू निकाल के फिर तालू को दोबारा बनाना, जो कि डेंटिस्ट द्वारा किया गया कार्यक्रम।
हम्म। जी। हम्म।
तो इस तरह के ऑपरेशन है।
जी सर, धन्यवाद। अ, सर मैं आपसे एक अ, सवाल पूछना चाहूँगी जो मैं जानना चाहती थी कि अ, ब्लैक फंगस के दौरान हम अपने आप को कैसे अ, चीज़ों से, पोल्यूशन से अपने आप को सुरक्षित रख सकते हैं, हम कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट करें?
देखिए मैम, दो बातें। पहले तो ब्लैक फंगस सब जगह, मतलब स्पोर्स सब जगह हैं, लेकिन धूल धूल धंकड़ में, पॉल्यूशन में स्पोर्स ज़्यादा हो जाते हैं।
जी।
या फिर जैसे कोविड के दौरान जो पानी का उपयोग हुआ, स्पेशली ह्यूमिडिफायर में, उनका उपयोग थोड़ा सा हर हॉस्पिटल की एक होनी चाहिए कि वो साफ़ पानी का उपयोग हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा है, अगर आप शुगर के मरीज हैं तो शुगर के लेवल का कंट्रोल बहुत आवश्यक है।
जी। हम्म, हम्म,
जिनका कंट्रोल पुअर होता है, जिनमें शुगर लेवल्स बहुत ज़्यादा होते हैं उन मरीजों में तो अपना खान पान, तो शुगर डॉक्टर के उसके इलाज के हिसाब से ही अपना खान पान कंट्रोल करना पड़ता है। डायबिटीज़ एक बीमारी है जिसमें खान पान का बहुत महत्वपूर्ण रोल है। चौथा, स्टेरॉइड्स का उपयोग।
हम्म, हम्म।
अगर किसी को कोविड हो भी जाता है और स्टेरॉइड का उपयोग या तो किसी और बीमारी के लिए भी कर रहे हैं, बिना डॉक्टरी सलाह के इन्हें लिमिटेड अमाउंट, मिनिमल अमाउंट, उतना ही उपयोग स्टेरॉइड्स का होना चाहिए।
हम्म।
अगर कोई एच I V positive patients हैं, ट्रांसप्लांट पेशेंट्स हैं, तो उन सब का, उन सबको घर के अंदर ही इस दौरान रहना चाहिए, क्योंकि दिनों फंगस में स्पोर्ट ज़्यादा है।
जी। तो दर्शकों, घड़ी ने समय दे दिया है अब हमें अपना कार्यक्रम बंद करने का, और हमारे साथ स्टूडियो में जुड़े डॉक्टर रिपु दमन अरोरा जी का हम तहे दिल से आभार व्यक्त करते हैं कि आप हमारे साथ स्टूडियो में जुड़े और हमें बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियों से साझा किया। तो दर्शकों, अगले अंक में फिर मिलते हैं एक विशेष नए स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।